अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक है फ्रेंड्स, आज जो मैं वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सिस्टम में माउस पॉइंटर को कैसे हाईलाइट कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने गूगल ओपन करना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने लिखना है pointer focus, P O I N T R pointer F O C U S focus लिखने के बाद आपने क्लिक करना है। एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद आपके सामने ये फाइल आएगी 1.3 free download pointer focus 1.3, download pointer 1.5। अगर 1.3 है तो इसको डाउनलोड कर ले, नहीं तो 1.5 है इस पर आप कर लें। बारह वन पॉइंट फाइव है, इसके ऊपर आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद डाउनलोड हो जाएगा। ये मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है, ठीक है। छोटी सी फाइल है, ये बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाती है, ठीक है। आपने क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ये इस तरह आपके सिस्टम में यहाँ पे यूँ फाइल आ जाएगी। ये मैक्सिमम फाइव एम बी की फ़ाइल है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। बहरहाल इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है। डाउनलोड करने के बाद, डाउनलोड करने के बाद डबल क्लिक करें। डबल क्लिक करने के बाद इसको इंस्टॉल करें, येस करें। येस करने के बाद इसको इंस्टॉल करें। ये अब जब इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन का ये तरीक़ेकार है। इसके ऊपर नेक्स्ट करें आप। नेक्स्ट होने के बाद ये preparing your installation please wait, ये इंस्टॉलेशन का सेटअप स्टार्ट हो गया इसका। उसके बाद आपने इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करें, ओके करें, नेक्स्ट करें, I agree के ऊपर, I agree the agreement के ऊपर क्लिक करें, फिर नेक्स्ट करें, नेक्स्ट करें और फिर नेक्स्ट और अगेन नेक्स्ट और इंस्टॉल, ठीक है। ये हो जाएगा इंस्टॉल। जब आप इंस्टॉल कर लेंगे तो ये देखें ये कर्सर मेरे सामने आ गया और ये सामने, ये आपके सामने आ गया। इसको मैं यहाँ से यूँ फिनिश करता हूँ और ये आप देखें कि जब ये इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद इस तरह की शेप में ये आपके सामने आ जाएगा। अब मैं अगर इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये फिनिश हो गया। अब सबसे पहले काम क्या है, ये देखें। अब आप चाहते हैं, ये देखें पॉइंटर फोकस का ये, ये जो है आइकॉन ये इसमें यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। अब आपको वन बाय वन मैं एक एक चीज़ आपको अब मैं समझाता हूँ कि इसको यूज़ कैसे करना है। देखें सबसे पहले है ये वाली ऑप्शन, इसके ऊपर आप मिरर की ये ऑप्शन है। अगर मैं इसको जूम करता हूँ तो ये देखें ये जहाँ जहाँ पे भी मेरा माउस का एरर जाएगा पॉइंटर, ये देखें ये इसको जूम करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो इस की का मकसद सिर्फ यही है और इसको इसकी शॉर्ट कीज़ है एफ ट्वेल्व, ठीक है। पॉइंटर फोकस मैग्निफ मैग्नीफायर, ठीक है, इसकी ये ऑप्शन है। सेकंड आ जाती है, इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, इसको स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ये है, ये देखें आप पॉइंटर फोकस पेन, इसकी शॉर्ट की है एफ अलेवन। इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ और ये देखें यहाँ से मैं इसकी ये अगर किसी भी चीज़ को हमने हाईलाइट करना है तो उसके लिए हम इस पेन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर मैंने इसको हाईलाइट करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये हाईलाइट हो जाएगा। इसके अंदर भी रख के ये देखें ये मैं इसको हाईलाइट कर सकता हूँ।
अब नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है स्पॉटलाइट, इसकी शॉर्ट की है F10। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ये देखिए स्पॉटलाइट, ये जहाँ जहाँ पे मैं लेकर जाऊँगा सिर्फ बाकी सारा डिम हो जाएगा। इसमें जो हिस्से के ऊपर मेरा से माउस का कर्सर जाएगा वो वही हिस्सा लाइट में आएगा, अदरवाइज सब जो है क्या कहते हैं डिम हो जाएगा, ठीक है। इस, इसका, इसकी जो शॉर्ट की है वो F10 है। उसके बाद आप आ जाएं इसके ऊपर की स्ट्रोक, की स्ट्रोक के ऊपर आप क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप फॉर एग्जांपल आपने कुछ टाइप करना है, यानी कि कोई भी मैसेज आपने टाइप करना है, तो ये देखें कंट्रोल आल्ट, अगर मैं कुछ, अगर मैंने कुछ लिखना है आल्ट कंट्रोल शिफ्ट टैब, जो भी कुछ मैं लिखूंगा, अगर मैं इस वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ये देखिए अभी मैं कुछ भी कर रहा हूँ तो कीबोर्ड के ऊपर कुछ नहीं हो रहा। अब मैंने इसके ऊपर क्लिक किया है, क्लिक करने के बाद की स्ट्रोक F9 इसकी शॉर्ट की। अब मैंने देखें जो भी कुछ मैंने अगर लिखना है ना, ये यानी कि शॉर्ट कीज़ है, कंट्रोल आल्ट शिफ्ट अगर मैंने दबाया तो ये देखिए कंट्रोल शिफ्ट दबाया तो यहाँ आ गया, कंट्रोल शिफ्ट एस्केप दबाया तो यूँ हो गया। उसके बाद यानी कि कुछ भी अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँगा कंट्रोल आल्ट करके या आल्ट पी कंट्रोल वी करता हूँ फॉर एग्जांपल, तो ये यहाँ पर हमें स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा। ये उन लोगों के लिए बेस्ट है जो यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन है हाईलाइट F8, इसकी शॉर्ट कीज़ है F8। इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं ये, अब मैं अगर इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये मेरा हाईलाइट, ये जो इसका येलो कलर का जो राउंड सर्कल है वो ख़त्म हो रहा है। ये देखिए अब मैंने क्लिक किया, अब ये फिर आ गया। ये इसकी हाईलाइट्स की ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ से जो है ये मिनिमाइज़ हो जाएगा, यहाँ से इसके ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो ये मिनिमाइज़ हो जाएगा। आप जब डबल क्लिक करेंगे अगेन ये ओपन हो जाएगा और इधर से आप इसको एग्जिट कर सकते हैं, यहाँ से ये एग्जिट हो जाएगा। अब अगर आप इसको चाहते हैं अगेन ओपन करना तो इसको ओपन करें। इसकी मज़ीद ये सेटिंग्स में मैं अब आपको जा लेके जाता हूँ, ये सेटिंग्स में आप चले जाएं। सेटिंग में जाने के बाद मैं पहले इसको हाईलाइट कर देता हूँ, हाईलाइट। अब ये आप देख रहे हैं ये 110 ये साइज़ है, 110 ये साइज़ शो कर रहा है, ठीक है। अब मैं अगर इसका साइज़ कम करना चाहता हूँ तो मैं ये देखें ये इसको कम पे लेकर आए हूँ तो, तो ये साइज़ स्मॉल हो गया। अब मैं चाहता हूँ साइज़ इसका मज़ीद बढ़ जाए तो इसके ऊपर मैं डबल क्लिक करता रहता हूँ, करता रहता हूँ, करता रहता हूँ और यहाँ से ये साइज़ बड़ा हो गया। ये साइज़ क्या है, ये है इसके सर्कल वाइट। इसके ये, ये देखें ये अभी अठारह, ये मैं कर देता हूँ थर्टी पर, ये देख रहे हैं ये हाईलाइट वाला जो सर्कल है ये मोटा हो गया है। अब मैं इसको यहाँ से कम करता हूँ ट्वेंटी फाइव से मैं फिफ्टीन पे, ये देखें ये कम हो गया। इसके अगर मैंने कलर चेंज करने हैं तो ये, ये देखें लेफ़्ट क्लिक राइट, ठीक है। अगर आपने इसका कलर करना है ग्रीन तो ये देखें ये देखें, ठीक है, ये इसके यानी कि लेफ़्ट क्लिक कलर करेंगे तो इसका कलर वो हो जाएगा, यानी कि रेड, और इसका ब्लू हो जाएगा। राइट करेंगे तो ब्लू हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अब मैं इसकी की इसके ऊपर आता हूँ, ये आ जाता है शो की स्ट्रोक। शो की स्ट्रोक के ऊपर मैं आपको लेकर आता हूँ, इसको क्लोज़ करता हूँ मज़ीद ताकि आपको इजीली और आपको इजीली समझ आ सके। शो की स्ट्रोक पर आ जाए text display time second, for example text signature है यहाँ पर, इसके ऊपर आप डिस्प्ले, इसको मैं बड़ा कर देता हूँ और यहाँ पर ये देखें, ये मैं जो जो टाइप कर रहा हूँ यहाँ पर वो इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। यहाँ से मैं इसको स्मॉल कर देता हूँ। स्मॉल करने के बाद ये इसके ये साइज़ का, ये फाउंट साइज़ जो देख रहे हैं ना आप, ये फाउंट साइज़ बड़ा करना है, छोटा करना है, किस साइज़ पे करना है, ये फाउंट साइज़ के लिए यूज़ हो जाएगा। स्पॉट लाइट है ये, ठीक है, और ये पेन की ऑप्शन है, अगेन ये यही वाली जो पेन है, इसकी कलर को अगर आपने चेंज करना है तो ये यहाँ से जो भी कलर है आप सिलेक्ट कर सकते हैं। कलर्स की ऑप्शन, मैग्नीफिचर सेम वही आ जाता है, ठीक है। उसके बाद हाइलाइट्स का, क्लस्टर का, शो का, स्पॉटलाइट पेन, आपको इन सारी ऑप्शंस का पता चल गया होगा। अगेन आप ये देख लें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इधर से आप सेटिंग कर सकते हैं, ये पेन्स की है, ये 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 हाइलाइट्स की ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ से ये मिनिमाइज़ हो जाएगा। ये आप यूज़ कर सकते हैं अपने, जब भी आप YouTube पे वीडियो बनाते हैं, YouTube पे वीडियो बनाने के लिए उस टाइम आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, इन ऑप्शंस का। ये बहुत बेस्ट सॉफ्टवेयर है जिसके थ्रू आप अपनी जो है वीडियोस खूबसूरत करके बना सकते हैं। ये देखिए हाईलाइट से मैं क्लिक कर रहा हूँ, अब मैं इन सब के ऊपर क्लिक करता हूँ, अगेन ये सारे ख़त्म हो जाता है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.